सभी के लिए मंगल कामना के साथ मैं कृष्ण गोपल पांडे आपका स्वागत करता हूँ आज का विशे है अक्टूबर दोजार चोबीस में सगय के मूरत विवा समंदी सभी रिवाजों के शुरुवात सगय समारों से ही की जाती है इसलिए सगय समारों विवा बंदन में बनने वाले जोड़े के लिए विशेश महत्वर रखता है सुब समय और सुब मूरत में सगय समारों को आयजन करने से विवा समंदी सभी कारिकरम सुवेविश्टित संपन होते हैं हम यह सगय के लिए केवल उन मूरतों के उल्ले कर रहे हैं जो मूरत मूरत सास्त्रे के मांदनों को पूरा करते हैं हम यह भी बता रहे हैं कि कौन सा मूरत किस राशेवले लड़कूं और लड़कियों के लिए उप्यूक्त है तो आईए जानते हैं अक्टूबर 2024 में सगाई के लिए शुब मुरत कब-कब है पहला मुरत ये मुरत दिलंक 7 अक्टूबर 2024 सोमवार को है इस मुरत का समय है दिन में 11 बजकर 41 मिनट से 12 बजकर 38 मिनट तक तता दिन में 3 बजकर 9 मिनट से 6 बजकर 3 मिनट तक ये मुरत सिंग, मेश और धनूर आशिवाले लड़के और लड़कियों के अतरिक अन्य सबीर आशिवाले लड़के और लड़कियों के लिए शुब है दूसरा मुरत ये मुरत दिनांक 11 अक्टूबर 2024 शुक्रवार को है इस मुरत का समय है दिन में 11 बजकर 50 मिनट से 1 बजकर 40 मिनट तक तता साम को 4 बजकर 33 मिनट से 5 बजकर 69 मिनट तक ये मुरत तुला, मिथुन और कुम्ब राशेवले लड़के और लड़कियों के अतरिक अन्ने सभी राशेवले लड़के और लड़कियों के लिए शुब है तीसरा मुरत ये मुरत दिनांक 17 अप्टूबर 2024 गुर्वार को है इस मुरत का समय है साम को 5 बजगर 53 मिनट से रात्री में 9 बजगर 3 मिनट तक ये मुरत मकर, कन्या और व्रशव राशेवले लड़के और लड़कियों के अतरिक अन्ने सभी राशेवले लड़के और लड़कियों के लिए शुब है चोथा मुरत ये मुरत दिनंग 27 अक्टूबर 2024 रववार को है इस मुरत का समय है सुबह 9 बजगर 24 मिनट से 12 बजगर 33 मिनट तक तता दिन में 1 बजगर 34 मिनट से 2 बजगर 37 मिनट तक तता साम को 5 बजगर 44 मिनट से 8 बजगर 37 मिनट तक ये मूरत वर्षब, मकर और कन्या राशे वाले लड़के और लड़कियों के अत्रिक अन्ने सभी राशे वाले लड़के और लड़कियों के लिए शुब है पांचों मूरत ये मूरत दिनांख 28 अक्टूबर 2024 सोमवार को है इस मूरत का समय है सुबह 9 बजकर 24 मिनट से 10 बजकर 27 मिनट तक तथा दिन में 11 बजकर 48 मिनट से 12 बजकर 33 मिनट तक तथा दो बजकर 27 मिनट से पांच बजकर 43 मिनट तक ये मुरत व्रसब, मकर और कन्या राशे वाले लड़के और लड़कियों के अत्रिक अन्य सभी राशे वाले लड़के और लड़कियों के लिए शुब है यदि आप इन मूर्तु के बारे में पढ़ना चाहें तो डिस्क्रेप्शन में पढ़ सकते हैं